हेलो और फ्रेंड्स वल्कम टू स्टूडेंट कोर्नर और आज हम डिसकस करने वाले हैं यूनिट वन जो की बीए सीजी प्रोग्राम के अंदर हमारी फिर्स्ट यूनिट का फिर्स्ट लेसन है एनिमल लाइक प्रोटिस्ट प्रोटिस्ट प्रोटोन इस लाइड में हम कुछ इसके चार सेक्शन हो सकते हैं आगे आने वाली वीडियो इसको देखने के लिए आप पहले इसको सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और अगर आपको कोई भी क्वारी है या आप चाहते हो कि अलग कोई वीडियो बने तो आप और आप जरूर के अनदर रहती है अखेंड टॉपक यह गशेंट्याइशन अफॉटर्विक नुट्रिशन पोटो संथेस्ट प्लस हीट्रॉट्रॉपिक नूट्रिशन फोटो संथेस्स में क्या होता है कि कोई भी अर्गेनिजम सपना खाना कुद्ध संथेसाइज करता है है डूरिंग दी प्रिजंस ऑफ लाइट हिट्रोफिक नूट्रिशन मतलब वो और्गेनिजम्स किसी और और्गेनिजम्स पर फूर नूट्रिशन के लिए डिपैंड होते हैं तो मिग्जोट्रॉप्स में क्या होता है वो फोटो संथेसिट भी करेंगे और हिट्रोट्रोफि और्गेनिजम्स दाफ रिदूस मैट्रोकॉंट्रिया इस नौन एज हाइड्रोजिनो जोंग फोटोफ पॉइंट पाइट प्रॉंट पिंच विजिए प्रॉससे पाइट विच अनौर प्रे प्रेगों शाइट्स ये एक प्रॉसर्स है जिसके अंदर कोई और अनॉरी और ingest कर लेता है by prey और phagocytes general characteristics of protista ये कुछ general characteristics हम पढ़ेंगे protista के बारे में first point is that they all are primitive unicellular eukaryotes unicellular मतलब single-celled organism and eukaryotes मतलब you मतलब true and karyote मतलब nucleus true nucleus second point some are parasitic others are predatory और mixotrops mixotrops को हम पहले discuss कर चुके हैं जिसके अंदर photosynthesis और hydrotrophic nutrition दोनों हो तो इसके अंदर क्या होता है या तो यह parasitic होंगे या predatory होंगे या फिर photosynthesis और hydrotrophic nutrition दोनों available होगा protista term was coined by Ernest Hegel in 1866 protista जो term है उसको Ernest Hegel ने 1866 में दिया था they all are polyphyletic polyphyletic का मतलब क्या है protista group have arisen from several distinct ancestors and therefore they cannot be placed in one single kingdom protest hands they have came up with classification system having nameless rank polyphyletic से यहां पर मतलब बताया गया है protist जो हैं उनके काफी सारे पहले several ancestors रहें so इसको एक kingdom में classify नहीं किया जा सकता है इसलिए इसको nameless rank भी दिया गया है आगे है you carriers have been placed under four supergroups इसलिए you carriers जो हमने भी इसके single cell organisms पढ़े हैं इसको supergroups में भी डाला गया है first was excavator second sarklet sar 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 का यहां पर different meaning है archiplastida and uniconta archiplastida को हम इतना जादा detail में discuss नहीं करेंगे first एक सब्सक्राइब इसके बाकि जितने names मैंने इसमें यह हुआ है यह सब आप पढ़ लेना एक बार और इसकी जो detail view बनाएंगे हम वो next series में होगी तो उसको देखने के लिए आप चैनल को जरूर subscribe कर लेना और comment section में जरूर बताना कोई क्वारी हो तो और sar का यहां पर मैं meaning बता देती हूं एस फॉर स्ट्रेमनो पिला जो की unranked है अन्रेंग क्लास मैंने अभी बताई थी क्यों दिया गया उसको ए वास अल्वियो लेटा और वास राइजी रिया तीनों अन्रेंग्ट हैं अन्रेंग्ट हैं